हरिओम प्यारे दर्शकों, स्वागत है आप सभी का the knowledge Guru के यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में बताएंगे कब है माघ मास की shattila Ekadashi, जाने पूजन मुहूर्त, व्रत और विधि और उपाय के बारे में। आइए जानते हैं वीडियो में। तो षटतिला एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा का विधान है। ज्योतिष के अनुसार षटतिला एकादशी पर तिल का बेहद खास महत्व है। इस व्रत में तिल से स्नान, तिल का उपटन लगाना, तिल से हवन, तिल से तर्पण, तिलों का दान और तिलों से बनी चीज़ों का सेवन करना अत्यंत शुभ माना गया है। इस बार षटतिला एकादशी का व्रत 6 फरवरी दिन मंगलवार को रखा जाएगा। अब जान लेते हैं षटतिला एकादशी शुभ मुहूर्त के बारे में। तो हिंदू पंचांग के अनुसार माघ मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को षटतिला एकादशी का त्यौहार मनाया जाता है। इस दिन एकादशी तिथि की शुरुआत 5 फरवरी को शाम पाँच बजकर चौबीस मिनट पर शुरू होगी और इसकी तिथि का समापन 6 फरवरी को शाम चार बजकर सात मिनट पर होगा। उदय तिथि के अनुसार षटतिला एकादशी 6 फरवरी को मनाई जाएगी। 7 फरवरी को सुबह सात बजकर छः मिनट से लेकर के नौ बजकर अठारह मिनट तक रहेगा। यानी कि षटतिला एकादशी पूजन विधि जान लेते हैं। तो प्रातःकाल स्नान के बाद भगवान विष्णु की पूजा करें और उन्हें पुष्प धूप आदि अर्पित करें। इस दिन व्रत रखने के बाद रात को भगवान विष्णु की आराधना करें। साथ ही रात्रि में जागरण और हवन करें। इसके बाद द्वादशी के दिन प्रातःकाल उठकर स्नान के बाद भगवान विष्णु को भोग लगाएं और पंडितों को भोजन कराने के बाद स्वयं अन्न ग्रहण करें। षटतिला एकादशी का उपाय, तो षटतिला एकादशी के दिन पूजन में तिल से हवन करें और इस दिन भगवान विष्णु की पूजा करते हुए ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करें। इसके अलावा षटतिला एकादशी के दिन तिल से तर्पण करने से पितरों की आत्मा को शांति मिलती है। इस दिन तिल से तर्पण करने से पितर प्रसन्न होते हैं और परिवार को धन समृद्धि का आशीर्वाद देते हैं।